सावले सपनों की याद इस कहानी के लेखक जाबिर हुसेन जी है उन्होंने इस कहानी में सालिम अली के एक परसिद वर्ड वाचर के बारे में बताया यानि पक्षी विग्यानी के बारे में बताया वे कहते हैं कि पक्षियों के बारे में जनने का शौक रखने वाले को ही वर्ड वचर कहते हैं सालिम अली का ज्यान भारती पक्षियों के बारे में अधभुत्ता इस कहानी में जाबिर हुसेन सालिम अली की सव यात्रा जो की आखिरी यात्रा थी उसके बारे में बता रहे हैं सालिम अली प्रकरती में उसी तरह से मिलकर रहते थे जैसे कोई पक्षी अपना आखिरी गीत गा करेके अपने प्राण त्याग देता है फिर अनेक तमाम कोशिशों के बाद भी वह जिन्दा नहीं हो सकता है ना ही उस मरे हुए व्यक्ति को जिन्दा करना पसंद करेगा लेखक जाविरुसेन कहते हैं कि सालिम अली का कहना यह था कि लोगों की सबसे बड़ी गलती है कि लोग पक्षी जंगल जर्नो आधी प्रकरती की नजरियों को ना देख करके आदमी की नजर से उन्हें देखा करते हैं लेखक फिर से कहते हैं कि व्रिंदावन का नाम सुनकर श्री कृष्ण जी की याद खुद बखुद आ जाती है ठीक वैसे ही जैसे पक्षियों का नाम सुनते ही सालिम अली का नाम हमारी जुबान पर या दिमाग में आप आ जाता है आज भी अगर हम व्रिंदावन जाते हैं तो यमुना नदी का जल उन्हें अपना पुराना इतिहास याद दिला देता है जब श्री कृष्ण ने यहां रास लिला की थी गोपियों से शरारत की थी दूद दही खाया था और मक्षन की हांडिया फोडी थी दिल की धड़कन क तेज करने वाले बानसुरी जो उन्होंने बजाई थी वहां पर सबसे पियारी लगती थी उन्हें और जिसे सुनकर के सारा विर्ंदावन जूम उखता था सारे विर्ंदावन में संगीट हो जाता था एक अध़ुत संगीट से विरंदावन गुनजने लगता था आज भी यमुना के उस काले पानी को देख करके वो सब याद आ जाता है कि किस प्रकार से वहाँ पर श्री कृष्ण भगवान ने अपनी लीला की होगी अपनी बानसूरी बजाई होगी मानों अभी अभी भगवान श्री कृष्ण वानसुरी बजाते हुए कहीं से आ जाएंगे और सारे वातावरण में वानसुरी की मतुरतान बिखेर देंगे सच में पृंदावन और कृष्ण एक दूसरे के पूरक बन गए है दोनों का नाम एक दूसरे से इस प्रकार से जुड़ गया है कि विंदावन का नाम लेते ही हमें कृष्ण याद आ जाते हैं और कृष्ण का नाम लेते ही हमें विंदावन याद आ जाते हैं लेखक फिर से बताते हैं कि सालिम अली एक दुपले पतले मरियल से व्यक्ती थे अब उनके जीवन में सो साल पूरे होने में कुछ ही टाइम बाकी था परन्तु बहुत अधिय क्यात्राओं के कारण उनका शरीर काफी ठक गया था और कैंसर जैसी बिमारी ने उन्हें मोत के मुँँ में भेज दिया था परन्तु सालिम अली अपने आखरी सांस तक विबिन पक्षियों के तलाश में और उनकी देखरेख में लगे रहे उनकी पतनी तहमीना उनका बहुत ध्यान रखती थी और तहमीना उनकी सेपाठी भी रहे चुकी थी आगे लिखा क्या है केते हैं कि सालिम अली के वर्ड वाचर बनने के पीछे एक कहानी चुपे हुई है कहानी क्या है कहानी यह है कि बच्चपन में सालिम अली के मामा ने उपहार में उन्हें एक एर गन दी थी वह बहुत खुश थे लेकिन एक दिन रोज की तरह खेलते खेलते उन्हें अपनी चट पर बैठी गुरया दिख गई और उनके मन में शैतानी आ गई बिना कुछ सोचे समझे उन्होंने एर गन से उस गुरया पर निशाना लगा दिया और निशाना चुका नहीं और गुरया क को चा करके लग गया जिससे वे घायल होकर के चट पर गिर पड़ी उसे घायल देखकर कि सालिम अली को बहुत पच्टावा हुआ अब उन्हें बड़ा दुख हुआ कि उन्होंने उस पक्षी को मार दिया है घायल कर दिया है और उन्होंने उसकी देखभाल करने का निर्ण और बन गए आगे जावीर हुसेन यह भी कहते हैं कि इस घटना का वर्णन सालिम अली ने अपनी आत्मकथा फॉल आफिस पैरू में भी किया है लेखा किया दर्शाते हैं कि अनुभवी सालिम अली ने ततकाली प्रधान मंत्री चौधरी चरण सिंग के केरल के साइलेंट वैली को रेगिस्थान के भयाने खावा जो कि धूल भरी थी उस से बचाने का निवेदन किया था सालिम अली के द्वारा बताए गए इन प्राकर्तिक खत्रों के बारे में जान करके चौधरी साहब अत्यथिक भावु खोट थे और जाविर उसन फिर से कहते हैं कि वे दोनों अब दुनिया से जा चुके हैं वे कौन है जो खतरनाक और बर्फाले स्थानों पर रहने वाले विभिन पक्षियों की रक्षा करेगा अंत में सालिम अली पक्षियों को खोजने के विभिन तरे के अपनाते रहे उनका प्रकर्ति अनुभाव विशाल सागर के समान था वे प्राकर्तिक सौंद्रिय से युक्त जीवन का प्रतिबिम्ब थे उसका दरपन थे प्रकर्ति औ अब सालिम अली दुनिया में नहीं है और उनको जानने वाले सभी पक्षी प्रेमी और अन्य लोग भी यही सोच रहे थे कि सालिम अली अपनी अंतिम यात्रा पर नहीं बलकि पक्षियों की खोज में जा रहे हैं और वहां से जल्दी ही लोट करके आ जाएंगे वे सभी लोग तो आज भी यही चाहते हैं कि सालिम अली उन सब के बीच में वापस आ जाएं और अपने पुर्व की तरह पक्षियों की देख भाल करें पुर्व की तरह ही पक्षियों के तलास में